दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन में फेसबुक ऐप की Notification Content को हाइड करना चाहते हैं notification bar में, तो आप ये कैसे करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको करना है नीचे की ओर स्क्रॉल। नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन दिखाएगा ऐप्स का, आप इस पर क्लिक करिएगा। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद आपको ऐप लॉक का एक ऑप्शन दिखाएगा, आप इस पे क्लिक करिएगा। उसके बाद अपना जो भी पासवर्ड है आपको वो डाल देना है यहाँ पे, ओके। और पासवर्ड डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको मतलब इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। अब अगर आपने अभी तक ऐप लॉक नहीं यूज किया तो वहीं पे सेटअप करने को कहेगा पासवर्ड, तो आप वो कर दीजिएगा। उसके बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा, ओके। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको मेरे में ऑलरेडी ऐप लॉक इसका इनेबल है तो ऊपर दिखा रहा है, आपको ये नीचे दिखाएगा, ठीक है। हम आपको दिखा देते हैं अभी, ओके। आपको यहाँ पे नीचे की साइड फेसबुक ढूंढ लेना है कहाँ पे है, या फिर लाइट यूज करते हैं तो लाइट ढूंढ लेना है कहाँ पे है, ओके। तो ये रहा लाइट, आपको इसका ऐप लॉक पहले तो इनेबल करना है क्लिक करके यहाँ पे, ओके। उसके बाद आपको सबसे ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है, यहाँ पे दिखेगा option want to hide sensitive notifications, आप इस पे क्लिक करिए। इस पे क्लिक करने के बाद आपको फेसबुक का ऑप्शन दिख जाएगा, आप इसको क्लिक करके ऑन कर दीजिए। अब जैसे इसको ऑन कर देंगे तो आपकी फेसबुक की जो भी नोटिफिकेशन होगी उसका कंटेंट Notification Bar में आपको नहीं दिखेगा, हिडन रहेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।